Hello dear student, I am going to explain exercise 5.4. Okay, question number first, to find the sum a 4 upon 11 plus 2 upon 11. Okay, uh, इसमें थोड़ा सा Fraction का मैं आपको रूल क्लियर कर देते हैं, फिर उसी रूल के अकॉर्डिंग आप सॉल्यूशन Fraction में करेंगे तो कभी भी आपका रॉन्ग नहीं होगा। तो फर्स्ट टाइम हम रूल देखते हैं। uh, इस क्वेश्चन में वन का A four upon eleven plus two upon eleven. सबसे पहले किसी भी addition subtraction fraction in fraction fraction में अगर एडिशन सब्ट्रैक्शन आप कर रहे हैं तो सबसे पहले आप डिनोमिनेटर को वॉच कीजिएगा, ओके ना। अगर जितने अच्छे आप डिनोमिनेटर को देखेंगे उतना अच्छा आपका सॉल्यूशन होगा। तो हम देखते हैं इसमें जो हमारा डिनोमिनेटर है, डिनोमिनेटर वो हमारा क्या है, इलेवन है और इलेवन है। जब डिनोमिनेटर सेम होंगे तो उनके जो न्यूमरेटर होंगे जैसे फोर एंड टू साइन के अकॉर्डिंग सॉल्व हो जाएँगे, ठीक है ना। तो कहने का मतलब equal four plus two upon eleven, बस इसमें कुछ करना ही नहीं है। अगर यही माइनस होता तो हम माइनस कर देते। तो दोनों को ऐड करने पे कितना आ जाएगा, सिक्स अपान इलेवन। ये आपका बिल्कुल एग्जैक्ट आंसर है, ओके। याद रखिएगा ये कब होगा, ये सिंपल मेथड कब यूज होगा, जब आपके डिनोमिनेटर यानी इलेवन एंड इलेवन अगर यहाँ पे सेम हो जाए, जैसे two two five five nine nine eight eight इस तरीके, यानी डिनोमिनेटर सेम होने पर आप न्यूमरेटर का प्लस है तो प्लस कर देंगे और सब्ट्रैक्ट है तो subtract, okay. Question number B में भी देख लीजिए, ट्वेंटी फाइव ट्वेंटी फाइव सेम है तो दोनों ऊपर से ऐड कर लेते हैं, ठीक है ना। ट्वेल्व एंड फोर्टीन को ऐड करेंगे आएगा ट्वेंटी सिक्स, इसका आंसर आपका हो गया ट्वेंटी सिक्स। सिंपल, आप ऐसे सीधे लिखिए twelve plus fourteen all upon all upon twenty five, okay. Add करने पर आपका क्या आएगा, twenty six upon twenty five, ये आपका आंसर हो गया। और अगर आप इसका सॉल्यूशन देखना चाहते हैं तो हम सॉल्यूशन भी आपको यहाँ पे दिखाते हैं। ये देखिए आपका क्वेश्चन नंबर ए वन का ए आपकी स्क्रीन पर आ गया, ओके। बी भी आपकी स्क्रीन पर आ गया, कुछ किया नहीं है, सिर्फ दोनों को ऐड कर दिया न्यूमरेटर को। और ये हम ऐसा क्यों कर पाते हैं, क्योंकि डिनोमिनेटर सेम है। सी में भी देखिए, सी का भी सेम वही प्रोसेस है, सिर्फ थ्री स्टेप है। तो थर्टीन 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 तीनों में डिनोमिनेटर है, five plus two plus one add कीजिए, एट अपान थर्टीन आप आंसर फाइंड आउट कर लीजिए, ओके। डी, अब यहाँ डी से थोड़ा सा रूल चेंज हो गया। रूल ये चेंज हो गया कि इसमें डिनोमिनेटर सेम नहीं है, तो हम क्या करें इसमें, ठीक है ना। अगर डिनोमिनेटर सेम नहीं है तो first time change denominator are equal, okay ना, यानी कि जो डिनोमिनेटर है उन्हें हम इक्वल में चेंज करते हैं, यानी उनके डिनोमिनेटर को सेम करते हैं। दो प्रोसेस है, एक तो मल्टीपल करके आप डायरेक्ट कर लीजिए या फिर एक एलसीएम निकाल लीजिए आप। सिंपल यही कि आप एलसीएम से करिए। फर्स्ट टाइम नाइन और एट का जो आप एलसीएम निकाल लीजिए, ठीक है ना, LCM of nine and eight, अगर आप इन दोनों का एलसीएम निकालते हैं तो आपका क्या आता है सेवेंटी टू। आप यहाँ पे देख सकते हैं ये अगर नाइन और एट का एलसीएम है तो हम क्या करते हैं इसमें, इसमें हम जो है एलसीएम को निकालने पर हम यहाँ से सेवेंटी टू पाते हैं, ओके ना, सेवेंटी टू। अब फिर नाइन जो इसका डिनोमिनेटर है, अब यहाँ ध्यान दीजिएगा, ये जो डिनोमिनेटर यहाँ पे देख रहे हैं नाइन है, नाइन का आप इसी सेवेंटी टू में इस तरह के डिवाइड कर देंगे, ओके। तो नाइन का यानी कि इसके डिनोमिनेटर का सेवेंटी टू में डिवाइड होगा, डिवाइड होने पे कितना आ जाएगा नाइन एट जा सेवेंटी टू, ओके, एट क्वेश्चन एट आया, एट का इसी ऊपर फाइव से मल्टीप्लाई कर दीजिए, एट फाइव जा फोर्टी आपका आ गया, ओके। याद रखिएगा मैंने कैसे बताया, इसके डिनोमिनेटर यानी नाइन का सेवेंटी टू जब डिवाइड करते हैं तो एट आता है और उसी एट का फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे फोर्टी। अब यही मेथड आपको पूरे सब्ट्रैक्शन में और एडिशन में चलेगा। देखिए अभी सेम वही प्रोसेस इस एट के लिए, एट नाइन जा सेवेंटी टू, नाइन जा नाइन फोर जा थर्टी सिक्स आ गया। अब आपका ये सेवेंटी टू दोनों के लिए हो गया, तो फिर दोनों फोर्टी प्लस थर्टी सिक्स आया, दोनों ऐड कीजिए सेवेंटी सिक्स अपान सेवेंटी टू, ये आपका क्या हो गया आंसर, ओके ना। इसी की जैसे बाकी क्वेश्चन को सॉल्व करिएगा, कहीं भी प्रॉब्लम हो तो पूछिएगा, ठीक है ना। ऐसे ई होगा, एफ होगा, एफ में थोड़ा सा एक प्रोसेस ये है कि इसमें फोर होल टू अपान थ्री दिया, तो पहले इसको, ये मिक्स्ड में है, इसको कन्वर्ट करेंगे इम्प्रॉपर में, फोर थ्री जा ट्वेल्व, ट्वेल्व टू फोर्टीन, इसी तरीके थ्री वन जब three, three one four upon three, two upon three. फिर आप इसमें देखिए थ्री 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 तीनों सेम है, तो सिंपल आप न्यूमरेटर को ऐड कर दीजिए और सॉल्व कर लीजिए, ओके ना। ऐसे आपका जी एच सभी होंगे, आप सॉल्व करिए, कहीं भी प्रॉब्लम हो तो पूछिएगा, ओके। अब आते हैं हम क्वेश्चन नंबर टू पर। टू देख लेते हैं क्या है। Find the difference, no problem, same आपका वही है, मैंने अभी बताया था। देखिए डिनोमिनेटर सेम नाइन नाइन, तो ऊपर माइनस कीजिए, फोर में से टू गया, टू अपान नाइन, ओके ना। ऐसे बी हो गया, नाइन से फाइव माइनस किया थर्टीन अपान थर्टीन लगा दीजिए माइनस करके, सेम सी है डी है, बहुत सिंपल है, कोई प्रॉब्लम नहीं, इसको अच्छे से सॉल्व करिए, ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर ई, ई में देखिएगा पहले इसको आप चेंज किसमें करेंगे, मिक्स्ड से इम्प्रॉपर में। इसका सॉल्यूशन आप यहाँ देख लीजिए, टू का ई, ये देखिए आपकी स्क्रीन पर आ गया है, four whole two upon five, five four जा ट्वेंटी, ट्वेंटी टू अपान फाइव, फाइव टू जा टेन, वन इलेवन अपान फाइव, इसको भी सॉल्व कर लीजिए इलेवन अपान फाइव, फिर इसको किस में कन्वर्ट कर दीजिए आप मिक्स्ड में, ओके। ऐसे आपका एफ होगा, एफ एक मैं आपको एक्सप्लेन कर दे रहा हूँ, ये देखिए एफ आपकी स्क्रीन पर है।
सबसे पहले आप क्या करेंगे, डिनोमिनेटर सेम नहीं है, अगर मिक्स्ड दिखता है तो उसे आप पहले इम्प्रॉपर में कन्वर्ट कर लीजिए। मिक्स्ड को आप इम्प्रॉपर में कन्वर्ट करिए। सेवन फाइव जो थर्टी फाइव, थर्टी फाइव में सिक्स ऐड किया forty one upon seven, three two जो six, six two eight, eight upon three, LCM of seven three. अब देखिए हम एलसीएम क्यों ले रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे सेवन थ्री डिनोमिनेटर सेम नहीं है। ओके, तो सेम नहीं होने पर एलसीएम ही लेना पड़ेगा। तो आया ट्वेंटी वन। फिर उसके बाद सेवन का ट्वेंटी वन में डिवाइड करेंगे, सेवन थ्री जा थ्री का फोर्टी वन में डिवाइड कर इंटू करेंगे तो वन टू थ्री आया। थ्री थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन, सेवन सेवन एट जा फिफ्टी सिक्स, फिर दोनों माइनस करते हैं sixty seven upon twenty one. अब इसको किसमें कन्वर्ट करेंगे आप, मिक्स्ड में। मिक्स्ड में करेंगे तो three whole four upon twenty one आपका आ जाएगा। ओके, कन्वर्ट करना मैंने पहले भी बताया हुआ है, आप प्रीवियस वीडियो में जाके अच्छे से क्लियर कर लीजिएगा कि कैसे मिक्स्ड को इम्प्रॉपर बनाते हैं, इम्प्रॉपर को मिक्स्ड, क्योंकि हर बैक साइड का पोर्शन यहाँ पर आपको कुछ ना कुछ पोर्शन मिलते चले जाएंगे, ठीक है ना। इसलिए इस, ये सब जानना बहुत ही ज़रूरी है। क्वेश्चन नंबर टू आप इस टाइप से सॉल्व कर लीजिएगा। ओके, अब आते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री पर, फिल द बॉक्सेस, ठीक है, फिल द बॉक्सेस. अब हम यहाँ पे कैसे इनको फिल करेंगे, हम इसको भी देख लेते हैं। आपकी स्क्रीन पर थ्री का ए आ चुका है, थ्री का ए, एक क्वेश्चन आप मैं थ्री ए का ए आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ, बहुत अच्छे से समझिएगा आप। फर्स्ट टाइम जिस भी बॉक्स को फिल करना है उसमें लेट कर लीजिए एक्स। ओके, जब आप एक्स लेट कर लेते हैं तो ये बन जाता है आपका linear equation. Okay, linear equation. इसमें होता क्या है कि इसमें एक बन जाता है लेफ्ट हैंड साइड, दूसरा हो जाता है राइट हैंड साइड। क्या हो जाता है, लेफ्ट हैंड साइड और राइट। ये आपका लेफ्ट और ये आपका राइट। अब लेफ्ट राइट में साइड में देखते हैं जो नंबर्स है वो निगेटिव है, वो क्या है, निगेटिव, माइनस लगा हुआ है, ठीक है ना। और जैसे ये राइट में ट्रांसफ़र होगा तो बन जाएगा प्लस, क्या बन जाएगा, प्लस। तो हमने देखिए माइनस एक्स अपने जगह पे ही है, ये देखिए ये एक्स यहाँ पे ही है। ये माइनस थ्री अपान एट का कहाँ क्या सॉल्यूशन होगा, ये ट्रांसफ़र होगा दूसरे के पास इधर, ठीक है ना। तो माइनस से क्या बन गया, प्लस। देखिए प्लस हमने कर दिया, देख रहे हैं ना, फाइव अपान एट पहले का है, माइनस थ्री अपान एट इधर आया, प्लस थ्री अपान एट हो गया। इसको हमेशा माइंड में रखिएगा, जब भी ट्रांसफ़र होगा तो साइन चेंज होगा, माइनस है तो प्लस, प्लस है तो माइनस। अब यहाँ पे देखिए five upon eight plus three upon eight, इतने का सॉल्यूशन अभी मैंने पीछे ही सिखाया है। ये एडिशन, आप इस पोर्शन को छोड़ दीजिए, ये जैसा है वैसा सेम नोट होगा, सिर्फ इनको सॉल्व कर लीजिए आप। फाइव अगर मैंने पहले बताया डिनोमिनेटर सेम है तो न्यूमरेटर ऐड कर लेते हैं, five three eight, eight upon eight. आप जानते भी एट कैंसिल भी होता है, अगर दोनों एट एट है तो एट वन जा एट, एट वन जा एट, आंसर आपका आ गया वन। ओके, इसी तरीके आपका बी है, देखिए सेम वही चीज़ है, ठीक है ना। सी भी आपका सेम वही है, प्लस से क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, ठीक है ना। ऐसे आप सॉल्यूशन करिए, कहीं भी प्रॉब्लम होता है आप पूछिएगा, ओके। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर फोर पर। सिंप्लीफाई क्या है, simplify six whole one upon three, six whole one upon three minus two whole four upon five plus one whole seven upon fifteen, ठीक, यानी इसमें प्लस भी है और माइनस भी है। चलिए देखते हैं क्या है, कहाँ है सिंप्लीफाई। ये आपकी स्क्रीन पर आ गया। अब आपकी स्क्रीन पर आ गया तो सॉल्यूशन भी आप देख लीजिए कैसे हो रहा है। अभी इससे पहले हमने क्या आपको सिखाया कि फ्रैक्शन का ऐड सब्ट्रैक्ट करते वक्त जहाँ पे भी मिक्स्ड हो उसे तुरंत पहले बनाएंगे आप इम्प्रॉपर। तो यहाँ भी वही चीज़ हम करने जा रहे हैं। देखिए सिक्स थ्री जा एटीन वन नाइनटीन upon three, okay, minus two five जा टेन, टेन फोर फोर्टीन upon five, okay, fifteen one जा फिफ्टीन, फिफ्टीन में सेवन ऐड किया twenty two upon fifteen, okay. Second things, अब आप इसमें जितने भी डिनोमिनेटर हैं सभी का एलसीएम लीजिए, ठीक है ना। तो LCM of three five fifteen, जब आप एलसीएम निकालते हैं तो आपका आता है फिफ्टीन। अब आपको मैंने पीछे एक्सरसाइज में एलसीएम एचसीएफ निकालना भी सिखाया है, फिर से आप उसको तैयार करिए, क्योंकि अगर वो नहीं आएंगे तो यहाँ पे प्रॉब्लम क्रिएट होगा। अब एलसीएम आपका फिफ्टीन हो गया, ठीक है ना। फिर अगला प्रोसेस वो है कि डिनोमिनेटर का डिनोमिनेटर से जब डिवाइड हम कर लेते हैं, तो जैसे थ्री का फिफ्टीन में करेंगे डिवाइड तो क्वेश्चन मिलेगा हमें थ्री फाइव जा फिफ्टीन, फाइव जा, और वही फाइव जा का मल्टीपल होगा नाइनटीन से, इसके ऊपर न्यूमरेटर से नाइनटीन फाइव जा नाइन्टी फाइव, ओके। अब यही प्रोसेस हमारा हर स्टेप में चलेगा। फाइव थ्री जा फोर्टीन, थ्री जा फोर्टी टू, फिफ्टीन वन जा फिफ्टीन वन, वन ट्वेंटी टू जा ट्वेंटी टू, ओके। अब ये देखिए जो आया आपका ninety five minus forty two plus twenty two, तो ये आप बोडमास रूल से सॉल्व करते हैं, यानी पहले आप इसमें ऐड कर लेते हैं, नाइन्टी फाइव को ट्वेंटी टू में ऐड कर लीजिए। अगर आपको नहीं समझ में आ रहा नाइन्टी फाइव से फोर्टी टू को माइनस करो, जितना आए ट्वेंटी टू ऐड कर दो, तब भी आपका आंसर आ जाएगा। नाइन्टी फाइव ट्वेंटी टू ऐड किया one hundred seventeen minus forty two minus के सेवेंटी फाइव आया। फिर फिफ्टीन के टेबल में सेवेंटी फाइव यानी फिफ्टीन सेवेंटी फाइव डिवाइजेबल है तो आप कैंसिल करो, फिफ्टीन वन से फिफ्टीन फाइव, आपका आंसर आ गया फाइव, ओके। सेम आपका इसी तरह के बी है, देख रहे हैं ना, सेम वही है। ए को आपको मैंने क्लियर कर दिया, ए को कम से कम दो बार लगाइएगा, जब वो आ जाएगा तो आप बी को लगाएंगे, वन टाइम्स में ही आंसर आप आ जाएंगे, ठीक है ना। बी को सॉल्व करेंगे, बी ही नहीं इसी तरह के सी है, डी है, सभी क्वेश्चंस हैं, इनको आप सॉल्व करिए, कहीं भी प्रॉब्लम हो तो पूछिए, ओके। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर हम फाइव पर, वर्ड्स प्रॉब्लम जो क्वेश्चन गिवन है उन पे आते हैं, ठीक है ना। What should be added to, what should be added to eight whole three upon seven to get eleven whole eleven upon fourteen. तो हम Eleven whole eleven upon fourteen लाने के लिए three eight whole three upon seven में क्या चीज़ ऐड कर दें, तो सम, सम हमारा है eleven whole eleven upon fourteen, तो इसमें से ये फर्स्ट नंबर को माइनस कर दीजिए, यानी इसका सॉल्यूशन आप ऐसे देखिएगा, क्वेश्चन नंबर ये आपके सामने आ गया, द एडेड नंबर, यानी कौन सा नंबर ऐड करेंगे, द एडेड नंबर आपकी स्क्रीन पर है, okay, the added five, the added number eleven whole eleven of fourteen minus, minus कर देंगे eight whole three upon seven mine. अब इसको देखिए फिर से मिक्स्ड फ्रैक्शन आया, तो पहले किस में कन्वर्ट करेंगे, आपको पता है, पहले इसको इम्प्रॉपर फोर्टीन इलेवन में मल्टीप्लिकेशन, फिर जो आएगा उसमें इलेवन ऐड करेंगे तो वन सिक्सटी फाइव आएगा अपान फोर्टीन, एट सेवन जा fifty six, fifty seven, fifty eight, fifty nine upon seven, fourteen seven का एलसीएम लिया आया फोर्टीन, ओके। फिर उसके बाद फोर्टीन वन जा फोर्टीन, वन सिक्स फाइव, सेवन टू जा फिफ्टी नाइन, टू जा वन हंड्रेड एट्टीन, तो आपका आएगा माइनस करने में फोर्टी सेवन अपान फोर्टीन, और जब इसको सॉल्व करेंगे तो आ जाएगा three whole five upon fourteen, okay. इस तरीके क्वेश्चन नंबर फाइव का आंसर आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स देख लेते हैं, ये आपके सामने सिक्स भी आ गया, ठीक है ना। What should be subtracted from five whole one upon six to get two whole eleven upon eighteen, तो what should be subtracted from, देखिए कह रहा five whole one upon six से मैं क्या सब्ट्रैक्ट करूँ कि हमें टू होल, तो अब इसी में से इसको माइनस कर दो, सिंपल। हमने पहले भी सिखाया हमेशा फ्रॉम से माइनस करते हैं, तो फ्रॉम में से इससे गेट वाले को माइनस कर देंगे, आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है ना। तो इसका सॉल्यूशन आप देखना चाहते हैं तो यहाँ देख लीजिए, ये आपकी स्क्रीन द सब्ट्रैक्टेड नंबर, ठीक है ना, five whole one upon six आपकी स्क्रीन पर है, five whole one upon six minus two whole eleven upon eighteen, five six ज़ा थर्टी, वन ऐड करें thirty one upon six minus eighteen two जा थर्टी सिक्स में eleven forty seven upon eighteen, solve करने पर आएगा आपका फोर्टी सिक्स अपान एट्टीन, और टू के टेबल से कैंसिल हो जाएगा ट्वेंटी थ्री अपान नाइन, फिर इसको मिक्स्ड में कन्वर्ट कर लीजिए two whole five upon nine, okay. इस तरीके आपका ये क्वेश्चन भी कंप्लीट हो गया। तो आप क्वेश्चन नंबर वन आपका वन टू सेवन, ठीक है ना, सॉरी सिक्स कंप्लीट हुआ है। अ, एक क्वेश्चन नंबर सेवन हम आपको और बता देते हैं, इसमें इस वीडियो में आपको वन से सेवन तक मैं एक्सप्लेन करूंगा, आप इतना ही सॉल्व करिएगा। उसके बाद इसका हम नेक्स्ट पार्ट बनाएंगे वर्ड प्रॉब्लम का, उसमें हम एट से लेकर फिफ्टीन तक आपको देंगे, ठीक है ना। तो क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए, in, in five whole two upon three and three whole three upon four which is greater. देखिए इसमें आपको कंपेयर करना है, कह रहा है which is greater and by how much. तो इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन आप यहाँ पे देख सकते हैं कि देखिए कंपेयर फर्स्ट टाइम हम कंपेयर करते हैं, five whole two upon three, five three जा fifteen, sixteen seventeen upon three and four four three जा twelve, three fifteen upon four. LCM लीजिए, ट्वेल्व आ गया, तो आपका आया sixty eight and forty five. Greater कौन है? सिक्सटी एट, तो sixty eight upon twelve is greater, यानी कि आपका ग्रेटर पार्ट होगा। अगर ये सिक्सटी एट ग्रेटर है फर्स्ट साइड तो वो आपका two whole three upon three भी, five whole two upon three भी ग्रेटर होगा। ये देखिए, सो that अब कह रहा है कितना ज़्यादा, बाई how much, okay, कितने ज़्यादा हुए, तो इसमें क्या करिए आप, मोर देन करिए, क्या करिए, मोर देन, ठीक है ना, और माइनस कर दीजिए, five whole two upon three minus three four. अब सारा माइनस करने का प्रोसेस अभी जस्ट पीछे क्वेश्चन में है, क्वेश्चन नंबर टू में है। पहले इसको इम्प्रॉपर बनाते हैं, बार बार वही चीज़ आते हैं, तो इसलिए उसको खूब अच्छे से माइंड में करिएगा, ठीक है ना। फाइव थ्री जब fifteen seventeen upon three minus four three जब fifteen upon four, three four का जब आपने एलसीएम लिया आया आपका ट्वेल्व, ओके। फिर आप जिस तरीके करते हैं उस तरीके आप करेंगे, ट्वेंटी थ्री अपान ट्वेल्व आ जाएगा। फिर उसके बाद इसको मिक्स्ड में बना लेंगे तो one whole eleven upon twelve, okay. तो आप इसमें इस एक्सरसाइज के question number one two seven question को कंप्लीट करिएगा। फाइव पॉइंट फोर में कहीं भी प्रॉब्लम होता है तो आप उसे पूछिएगा और उनको कंप्लीट करिएगा, ठीक है ना। और इसके क्वेश्चन को सॉल्व करने के बाद आप होमवर्क डिस्क्रिप्शन में जाके वहाँ पे सारे क्वेश्चन को आप सबमिट करिएगा, ओके। Thank you.